नमस्कार मित्रों, मैं अनुज कुमार आज आपको स्वर संधि के बारे में बताऊंगा। पिछले बार मैंने स्वर संधि के दीर्घ संधि, गुण संधि के बारे में बताया था। आज आपको वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि के बारे में बताऊंगा। आइए चलते हैं। स्वर संधि, इसकी परिभाषा, भेद पिछले वीडियो में बता चुका हूं कि स्वर संधि के 5 भेद होते हैं: दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण और अयादि संधि। पिछले वीडियो में आपको दीर्घ संधि और गुण संधि के बारे में बताया था, ठीक है, इसके बारे में बता चुका हूं। आज आपको वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि के बारे में बताऊंगा। स्वर संधि के 5 भेद होते हैं: दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि, यण और अयादि संधि। आज हम चलते हैं वृद्धि संधि के बारे में, इसकी परिभाषा और एग्जाम्पल आपको बताने वाला हूं। यदि अ या आ के पश्चात ए, ऐ, ओ, औ हो तो दोनों मिलकर ऐ तथा औ बन जाता है। यदि अ या आ के पश्चात ए, ऐ, ओ, औ हो तो दोनों मिलकर ऐ तथा औ बन जाता है। मैं इस परिभाषा को सिंपल तरीके से लिख देता हूं जिससे आप जल्दी समझ जाइएगा। उसके बाद इसका उदाहरण भी दूंगा। देखिए, आ के पश्चात ए हो या आई हो तो दोनों मिलकर आई ही बनेगा।
आ या और आ के पश्चात ओ हो या आव हो तो दोनों मिलकर आव बनेगा, यानी वृद्धि संधि में आई बनेगा और औ बनेगा, ये याद रखना है। चलिए एग्जाम्पल सबसे पहले इसका देखिए, परम जोड़ ऐश्वर्य, परम जोड़ ऐश्वर्य, ऐ है, लिखा गया परमेश्वर्य। इसमें आ है और इसमें ऐ है, दोनों मिलकर ऐ ही बना, परमेश्वर्य। या और देखिए, तथा जोड़ एव, तथा में आ है यानी तथा में आ स्वर है, था में आ स्वर है और इधर है ए, तो दोनों मिलकर ऐ ही बनेगा, लिखा जाएगा तथैव। और एग्जाम्पल देखिए, देखिए तत्र, तत्र मतलब वहां, तत्र जोड़ एव लिखा जाएगा तत्रैव। या सदा जोड़ एव लिखा जाएगा सदैव। सदैव कैसे बना, इसका आ लिया और इसका ए लिया, दोनों मिलकर ऐ बन गया, तो लिखा गया सदैव। ठीक है, अब चलते हैं औ का एग्जाम्पल। देखिए औ का परम जोड़ औषधि लिखा गया परमौषधि। देखिए परम, परम में आ है, म में आ है और ए औ है, तो आ और औ मिलकर औ ही बन गया परमौषधि। या जल जोड़ ओघ, ओघ, ओघ बोलते हैं समूह को, निर्जीव वस्तुओं का ढेर, तो बन गया इसका आ है, जल में आ है, ल में आ है और ये ओ है, बन गया आओ, तो लिखा गया जलौघ, यानी जल का समूह बाढ़। जलौघ का मतलब विशाल जलराशि, यानी बाढ़ को भी कह सकते हैं जलौघ। और भी एग्जाम्पल, वन जोड़ औषधि लिखा गया वनौषधि। देखिए इसका आ लिया और इसका आव लिया, लिखा गया आओ, वनौषधि। और भी लिख सकते हैं जल जोड़ ओख बन गया जलौक। दीर्घ संधि का उदाहरण, सॉरी वृद्धि संधि का। अब आते हैं यण संधि। यण संधि यदि ई ई यानी हरा सही दीर्घ ई, हरा सौ दीर्घ उ तथा री के पश्चात कोई अन्य स्वर हो तो, यदि ई ई उ उ तथा री के पश्चात कोई अन्य स्वर हो तो दोनों मिलकर या व तथा र बन जाता है। तीनों में हलंत है, ई ई जो है या बनेगा, आधा या हलंत लगा हुआ, और उ उ जो है यानी हरा सौ दुर्घ उ वह बनेगा, आधा हुआ, री जो है र बन जाएगा। इसे हम दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं। देखिए छोटी ई बड़ी ई जिसको हरा सौ दीर्घ ई बोलेंगे, के बाद कोई अन्य स्वर, तब जो है ई ई जो है या बनेगा। मेरे कहने का मतलब है हरा सही और दीर्घ ई के बाद कोई अन्य स्वर आया तब छोटी ई बड़ी ई आधा या बनेगा। अगर ई उ के पश्चात छोटी बड़ी के पश्चात कोई वही स्वर आ गया, यानी छोटी ई बड़ी ई के बाद फिर हरा सही और दीर्घ ई यानी छोटी ई बड़ी आ गया, फिर तो दीर्घ संधि मान लिया जाएगा। नहीं, यहाँ कोई दूसरा स्वर हो तब यह बनेगा। उसी तरह हरा सऊ दीर्घ उ के पश्चात कोई अन्य स्वर है तो उ जो है आधा हुआ बनेगा। इसी तरह री के पश्चात कोई अन्य स्वर है तो ये जो है आधा रा बन जाएगा।
ये याद रखना है। यण संधि में आधा या बनेगा, यानी ई ई जो है आधा या बनेगा, उ उ जो है आधा व बनेगा और री जो है आधा र बनेगा। आप देखिए इसका एग्जाम्पल देखिए, इति जोड़ आदि बन गया इत्यादि। कैसे बना यह आपको बताता हूं। देखिए ती, ती में से पहले स्वर निकाल दिया, ई स्वर निकाल दिया, हरा सही है। तो अगर किसी व्यंजन से हम स्वर निकालेंगे तो व्यंजन आधा हो जाता है। ती में से ई निकल गया तो ता आधा हो गया, ई, ई के बाद आ है तो ई जो है आधा या बन गया, आधा या में आ जुड़ गया तो ए बन गया या, बाकी जोड़ दीजिए, इधर ई है, इधर ई है और इधर दी है, जुड़कर बना इत्यादि। इसी तरह और भी, यदि जोड़ अपि लिखा गया यद्यपि, यद्यपि को ऐसे भी लिख सकते हैं। कैसे देखिए बताते हैं। दी में से सबसे पहले ई निकालेंगे, ई निकल गया, ई जो है ह्रस्व है तो द आधा हो गया, ई के बाद आ है तो ई जो है आधा या बन गया। अब आधा आ में यानी या जो हलंत, आधा या में हलंत वाले या में आ जुड़ गया तो यह पूरा हो जाएगा, यह पूरा हो गया। अब सबको जोड़ दीजिए, या आधा द या पी, यद्यपि हो गया। तो इत्यादि और यद्यपि में यण संधि है। देखिए इसका एग्जाम्पल हो गया। अब वह वाला देंगे। देखिए ह्रस्व दीर्घ उ के बाद अगर कोई अन्य स्वर रहेगा तो वह बनेगा आधा हुआ। अगर ह्रस्व दीर्घ उ के बाद में फिर ह्रस्व और दीर्घ उ आ गया फिर तो दीर्घ संधि मान लिया जाएगा, नहीं यहाँ कोई दूसरा स्वर हो। देखिए सु जोड़ आगत लिखा जाता है स्वागत। देखिए स्वागत कैसे बना, अधिकतर लोग क्या करते हैं, अधिकतर विद्यार्थी संधि विच्छेद कर देते हैं लेकिन उसके नियम नहीं बताते हैं। संधि विच्छेद कैसे किया गया है वो ठीक से नहीं बता पाते हैं, उनका नाम बताना तो दूर।
सु जोड़ आगत स्वागत कैसे बना है हम इसके बारे में बताएंगे। ये यण संधि का उदाहरण होगा। देखिए, सु से पहले हम स्वर निकालेंगे, वो निकल गया तो स आधा हो गया। किसी व्यंजन से स्वर निकाल लिया गया तो व्यंजन आधा हो जाता है। सभी व्यंजन में स्वर लगे होते हैं। उ के पश्चात आ है तो उ जो है आधा हुआ बन गया और आधा हुआ में आ जुड़ गया। कैसे? देखिए, आ जो है दो आ मिलकर बना है, दो आ मिलकर आ बना है, तो एक आ को लेकर हम व को पूरा कर दिया, व। अब ये जो है लकीर के रूप में आ गया, स्वा हो गया, बाकी जोड़ दीजिए स्वागत। इसी तरह दूसरा एग्जाम्पल देखिए, सु जोड़ अक्ष स्वच्छ बनेगा, स्वच्छ। सु में से उ निकल गया तो स आधा हो गया, उ के बाद आ है तो उ जो है आधा हुआ बन गया, आधा हुआ में आ जुड़ गया तो वह जो है पूरा हो गया, बाकी जोड़ दीजिए स्वच्छ हो गया। इसका और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। देखिए, सु जोड़ अर, सु जोड़ अर लिखा गया स्वर। कैसे? सु में से उ निकल गया, स आधा हो गया, उ के बाद आ है तो उ जो है आधा हुआ बन गया। अब आधा हुआ में आ जुड़ गया तो वह पूरा हो गया, बाकी जुड़ गया, लिखा गया स्वर। तो स्वागत, स्वच्छ और स्वर में यण संधि है। इसको संधि कैसे किया गया ये आपको मैंने बता दिया। अब रा वाला, अगर हर री के पश्चात रा आ जाए, यानी री के पश्चात कोई अन्य स्वर हो तो री जो है आधा रा बन जाएगा। ये आपको फिर से मैं क्लियर कर देता हूं। देखिए, री के पश्चात हरस्व है, री जो है हरस्व स्वर माना जाता है। री के पश्चात कोई अन्य स्वर हो, अन्य स्वर रहेगा, तब क्या है, री जो है आधा रा बनेगा। देखिए इसका एग्जाम्पल, मातृ जोड़ आनंद, री है, ये मातृ जो बना है कैसे बना बता देते हैं, कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। आधा त प्लस री मिलकर त्रि बन गया है। कुछ लोग इसको र मानते, र नहीं है, री है। री जो है ह्रस्व स्वर है। चलिए त्रि में से हम री निकाल देते हैं, री निकल गया तो त आधा हो गया। अब री के पश्चात आ है तो री जो है आधा र बन गया, आधा र। तो ये पहले से आधा त था तो यहां हम आधा र जोड़ देते हैं। अब आ है, आ में जो है दो आ है, एक आ को लेकर इसको हम फिर से लिखते हैं, एक आ को लेकर हमने त्र कर दिया, दूसरा आ त्रा बन गया, फिर जोड़ दीजिए, लिखा गया मात्रानंद। मेरे कहने का मतलब है कि री के पश्चात कोई अन्य स्वर हो तो री जो है आधा र बन गया, वो आपने देख लिया। दूसरा एग्जाम्पल और देंगे, देखिए पितृ जोड़ आज्ञा लिखा जाएगा पित्राज्ञा, पित्राज्ञा लिखा जाएगा, यानी संधि किया गया है, पितृ प्लस पितृ जोड़ आज्ञा मिलकर पित्राज्ञा, इसका संधि किया गया है। ये कैसे किया गया है आपको बता दें। देखिए त्रि है, त्रि में से री है, री निकल गया तो त आधा हो गया, री के पश्चात आ है तो री जो है आधा र बन गया। हम आधा र ऐसे कर सकते हैं, आधा त्र लिखा गया, आधे त में आधा र जुड़ गया तो आधा त्र हो गया। अब यहां आ है, आ में दो आ है तो एक आ लेकर त्र पूरा हो गया, दूसरा आ मिलकर लकीर के रूप में आ गया, बाकी जोड़िए लिखा गया पित्राज्ञा। तो पित्राज्ञा में यह संधि है। अब आते हैं अयादि संधि। अयादि संधि सबसे पहले इसकी परिभाषा, यदि ए आई ओ औ के पश्चात कोई अन्य स्वर हो तो, यदि ए आई ओ औ के पश्चात कोई अन्य स्वर हो तो दोनों मिलकर तो दोनों मिलकर आई, आई, आव तथा आब बनेगा। देखिए, यदि ए, आई, ओ, औ के पश्चात कोई अन्य स्वर रहे तो दोनों मिलकर आई, आई, अब तथा आब बनेगा। देखिए, ए का क्या बन, ए जो है आई बनेगा, ए जो है आई बनेगा, हलंत लगा हुआ है, ए जो है आई बनेगा और आई जो है आई बनेगा, ओ जो है आब बनेगा तथा औ जो है आब बनेगा। ए, आई, ओ, औ के पश्चात कोई अन्य स्वर हो तो ए जो है आई बनेगा, आई जो है आई बनेगा, ओ जो है अब बनेगा तथा औ जो है आब बनेगा। देखिए, ने प्लस अन लिखा गया नयन, क्योंकि ए है, ए जो है आई बना है तो लिखा गया नयन। कैसे? देखिए, ने जो है तो ने हम इसे नय लिखते हैं, आई, यह आधा है, यह में अन जुड़ गया तो आ लगकर यह पूरा होगा, लिखा जाएगा नयन। इसी तरह शे जोड़ अन लिखा गया शयन। अब आते हैं आय, तो गाय जोड़ अक लिखा गया गायक, क्योंकि आय जो है आय बना तो गाय जो है गाय बन गया। देखिए, ये गाय जो है गाय बना है, गाय, गाय में हलंत है और अक जुड़ गया तब बना गायक। और देखिए, विधेय जोड़ अक लिखा गया विधायक, आय है तो आय बना। अब देखिए ओ जो है आओ बनेगा। देखिए, पो जोड़ अन लिखा गया पवन। इसी तरह भो जोड़ अन लिखा गया भवन, क्योंकि ओ जो है आओ बन गया है। और देखिए, पो जोड़ इत्र तो लिखा गया पवित्र। कैसे? पो जो है वो जो है आव बना तो लिखा गया पव, वह में हलंत है, और आधा हुआ में ई जुड़ गया तो लिखा जाएगा वी, लिखा गया पवित्र। और देखिए श्राव जोड़ अन आओ है तो आओ जो है आओ बनेगा, तो लिखा गया श्रावण। ये ना बदल गया है। ये स्वर संधि के एग्जाम्पल है कि अगर र के बाद र के पश्चात ना आएगा तो ना जो है ना में बदलेगा, तो लिखा गया श्रावण। इसी तरह पाव जोड़ अन लिखा गया पावन। पावन का मतलब पवित्र होता है। इसी तरह पाव जोड़ अक बराबर पावक। तो मित्रों ये अयादि संधि के एग्जाम्पल है। स्वर संधि के पांचों भेद, उसकी परिभाषा और उसका उदाहरण हो गया। आज भर इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में। नमस्कार।